अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Purani Delhi के बहुत ही मशहूर aslam butter malai fish tikka की रेसिपी, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। fish tikka बनाने के लिए देखिए हमने यहाँ पर लिए एक किलो फ़िश। अब इसको क्लीन करने का तरीका भी बताएंगे। तो क्लीन करने के लिए सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक और अब ऐड करना है हमें टू से थ्री टेबल स्पून विनेगर। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो इसकी जगह एक लेमन जूस ऐड कर लीजिएगा। और अब ऐड करेंगे टू टेबल स्पून आटा, जिसे हम नॉर्मल घर में रोटियां बनाते हैं ना, वही आटा ऐड करना है। और अब ऐड करेंगे टू टेबल स्पून ऑयल। अब सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ़िश के ऊपर कोट कर दीजिए बहुत अच्छे से। आप चाहे हाथों से लगा सकते हैं या फिर चम्मच की मदद से। तो इस तरह से हमने इस पर लगा दिया है। अब इसको बीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। बीस मिनट हो चुके हैं तो अब इसको धो लेंगे अच्छे से। तो देखिए नल के नीचे बहुत अच्छे से धो लिए धो लीजिएगा ताकि इसमें कोई आटा वगैरह या भी जो भी इंग्रेडिएंट हमने इसमें डाले वो न रहने नहीं चाहिए। तो अच्छे से धो लेंगे नल के नीचे ले जाकर इसको। देखिए फ़िश को हमने अच्छे से धो लिया है और ड्राई कर लिया है। तो अब इसको करना है हमें मैरिनेट। तो फ़िश को मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट। अदरक का पेस्ट ऐड नहीं करना है। और अब ऐड करेंगे एक लेमन जूस। और अब ऐड करेंगे हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून रेगुलर नमक। कुछ पाउडर मसाले जाएंगे तो वो भी देख लेते हैं। पाउडर मसालों में हमें यहाँ पर चाहिए वन टेबल स्पून कसूरी मेथी का powder, two teaspoon chaat masala powder, one teaspoon काली मिर्ची का पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी powder, two pinch orange red food colour. ये ऑप्शनल है, कलर आप चाहें तो डालें वरना स्किप भी कर सकते हैं। अब अच्छे से सभी चीज़ों को फ़िश के ऊपर कोट कर देंगे। मसाले बहुत अच्छे से लगा लीजिएगा। और मसाले अच्छे से लगने के बाद अब इसको हमने बीस मिनट के लिए फ्रिज में ऐसे ही रख देना है। और बीस मिनट बाद देखिए हमने फ्रिज से निकाल लिया है। तो अब इसको हमने रोस्ट करना है। तो अगर आपके पास बारबेक्यू है तो आप उस पर कर लीजिएगा, सीखों पर लगाकर नहीं है तो आप इस तरह से एक पैन ले लीजिए, इसमें टू से थ्री टेबल स्पून ऑयल या फिर बटर ऐड कर लीजिए। और ये गर्म हो जाए तो अब यहाँ पर फ़िश के पीसेस लगा देंगे। फ्लेम को यहाँ पर लो टू मीडियम कर लीजिए और पहले एक साइड से अच्छे से कुक होने देंगे। एक से डेढ़ मिनट लग जाएगा अच्छे से फ्राई होने में। फिर इसकी साइड चेंज कर देंगे। सभी फ़िश को यहाँ पर देखिए इसकी साइड चेंज कर दिया है इस तरह से।
और दूसरी साइड से भी इसको हमें कुक कर लेना है। तो फ्लेम को लो कर देंगे और कवर कर देंगे पाँच मिनट के लिए, ताकि ये अंदर से भी एकदम अच्छे से पक जाए, कच्ची ना रहे। और पाँच मिनट बाद लो फ्लेम पर, बिल्कुल लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए रखा था, तो खोल कर देख लिया है। बीच में हमने चेक भी कर लिया था, उलट पुलट कर दीजिए ताकि ये जले ना। फिर अच्छे अच्छे से पक चुकी है, ये देखिए। अब इसको हमने निकाल लेना है एक प्लेट में, और बिल्कुल भी कच्ची नहीं है। तो देखिए यहाँ पर हमने फ़िश को प्लेट में निकाल लिया, बाकी का दूसरा बैच भी इसी तरह हम फ्राई कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा हम इसको बर्न करेंगे। तो यहाँ पर एक चिमटे की मदद से आप इस तरह से कर सकते हैं, या फिर आपके पास ग्रिल नेट है तो उसके ऊपर रख कर भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने इजीली चिमटे से पकड़कर इस तरह से इसको ग्रिल कर लिया और ये जली नहीं है, आपको लग रहा हो क्योंकि ये ऊपर वाली स्किन है इसकी। अब देखिए यहाँ पर हमने लिया है 200 ग्राम दही और 4 टेबल स्पून क्रीम ले ली है। अमूल फ्रेश क्रीम ले सकते हैं या फिर आप घर की मलाई ले सकते हैं। अच्छे से इसको वीट कर लें। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब फ़िश में यहाँ पर स्मोक लगाएंगे। तो एक कोल को हमने गरम कर लिया था, इसमें थोड़ा सा ऑयल, बटर या फिर घी ऐड कर दें और कवर कर दें। तो दो से तीन मिनट इसमें स्मोक लगा लेंगे। तब तक यहाँ पर हम इसकी चटनी बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक मुट्ठी हरे धनिया, दो हरी मिर्च ले ली हैं, थोड़े बड़े साइज़ की थी, और थोड़ा सा नमक वन फोर टी स्पून के करीब ऐड कर दिया है और तीन से चार टेबल स्पून पानी डालकर इसका एक चटनी बनाकर तैयार कर लें। तो ये देखिए ये चटनी बनकर तैयार हो चुकी है, इसको साइड कर देंगे। इधर हमारा स्मोक भी लग चुका है और देखिए इसको रिमूव कर देंगे और इस फ़िश को अब हम सर्व कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से हम जैसे कि aslam tashla fish tikka सर्व होता है उसी तरह से सर्व करेंगे। यहाँ पर हमने जो क्रीम दही को मिक्स कर कर रखा हुआ था वो ऐड करेंगे। थोड़ी थोड़ी सी जो चटनी बनाई थी ना वो ऐड कर देंगे। और यहाँ पर हमने देखिए बटर ले लिया है, वो ऐड कर देंगे। बटर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो बटर को मेल्ट कर लिया था, गर्म कर लिया था और इस तरह से इसके ऊपर देखिए डाल दिया है और अच्छे से इस तरह से हाथों से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा हिलाकर इसको, क्योंकि फ़िश थोड़ी सॉफ्ट होती हैं। अब इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे चाट मसाला पाउडर। ये होममेड चाट मसाला है, इसकी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की हुई है, तो आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए बहुत ही टेस्टी हमारी aslam butter malai fish tikka बनकर तैयार हो चुकी है। बिल्कुल वैसी ही है जैसी वहाँ पर मिलती है। आप ट्राई कीजिए, आपको यकीन नहीं होगा कि आपने ये घर पर बनाई है। और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। और अभी तक आपने INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको असलम बटर मलाई सीख कबाब की रेसिपी, असलम बटर मलाई चिकन टिक्का की रेसिपी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और हाँ, अगर आपको मेरी वेज रेसिपीज़ चाहिए तो वो मेरा दूसरा चैनल है जिसका नाम है वेज फूड टॉक, तो वहाँ पर आप विज़िट कर सकते हैं।